मजदूर संगठन सीटू के राज्य पदाधिकारियों की बैठक आज कॉमरेड तारा चंद भवन मंडी में राज्य प्रधान विजेंद्र मेहरा की अध्यक्षता में आयोजित की गई बैठक में शिमला में मस्जिद के अवैध निर्माण के बहाने फैलाई जा रही नफरत के ऊपर चिंता व्यक्त की गई और इसके लिए वर्तमान congress सरकार में ग्रामीण विकास व पंचायती राज मंत्री के बयान को जिम्मेदार ठहराया गया।
डॉक्टर कश्मीर सिंह ठाकुर, राष्ट्रीय सचिव सीटू। आज सीटू का पदाधिकारियों का मीटिंग यहाँ मंडी में संपन्न हुआ, जिस मीटिंग में फैसला लिया गया कि केंद्र सरकार ने जो चार श्रम कोड बनाए हैं उनके खिलाफ जो है तेईस सितंबर को हर जिले में प्रदर्शन किया जाएगा। इसके साथ साथ जो भाजपा की केंद्र सरकार ने मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों को पैसा ना देने का जो फैसला किया है, जिससे मिनी आंगनबाड़ी वर्कर का नौकरी चला जाएगा, उसके खिलाफ भी हमने आंगनबाड़ी वर्कर्स का आंदोलन का रूपरेखा तय किया है। 11 सितंबर से लेकर 21 अक्टूबर तक जो है हर ब्लॉक लेवल पर प्रदर्शन किए जाएंगे। और मिनी आंगनबाड़ी, हमारी मांग है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार जैसे पहले पैसा देती थी उसी तरह से पैसा इनको मिलना चाहिए, वेतन मिलना चाहिए और किसी मिनी आंगनबाड़ी वर्कर का कोई नौकरी जाना चाहिए नहीं चाहिए। इसके मिल वर्कर्स हैं उसका जो 12 महीने का वेतन हाई कोर्ट के फैसले के अनुसार उनको मिलना चाहिए, छुट्टियां मिलनी चाहिए। मर्जर और क्लोजर की शर्त की स्थिति में किसी वर्कर का छुट्टी नहीं होना चाहिए। इसके साथ साथ जो <clears throat> हमारा कंस्ट्रक्शन वर्कर है, आज भी उसका रिन्यूअल, नवीनीकरण और ये सारा जो पंजीकरण है वो नहीं हो रहा है, उनके वित्तीय लाभ जारी नहीं हो रहे हैं। इसके बावजूद के वेलफेयर बोर्ड का मीटिंग हो गया, उसमें फैसले हो गए, इसके बावजूद नहीं हो रहा है। इसको लेकर भी हम अक्टूबर के महीने में आंदोलन शुरू करेंगे और ये जिला लेवल पर आंदोलन शुरू होगा। उसके बाद जो है कोशिश अगर नहीं रिजॉल्व होगा तो राज्य स्तर पर भी उसका घेराव, वेलफेयर बोर्ड का घेराव किया जाएगा। इसके साथ साथ जो है और जो मजदूरों से जुड़े मसले हैं, चाहे रेडी फड़ी वर्कर्स का सवाल है, चाहे हमारे उद्योगों से जुड़े वर्कर्स का सवाल है, चाहे सीमेंट वर्कर्स का सवाल है, इन तमाम मुद्दों को लेकर जो है आंदोलन का रूपरेखा आज की मीटिंग में बनाया गया है। इसको हम लोग जल्दी अमल में लाएंगे और पूरे प्रदेश में एक मजदूरों का आंदोलन जो है वो खड़ा करेंगे हिमाचल प्रदेश में केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार की नीतियों के खिलाफ।
मंडी से कैमरामैन YUGMARGTV.